आज दा दिन बारा जन्वरी दा दिन पारत दे अते खास कर पंजाब देख बहुत वड़े कला कार नूँ चेते करन दा देनें अमरीश पुरी जो के हिंदी फिल्मा दे हुन तक दे सब तों बेहतरीन खलनाय का विच्चों एक मन्ने जान देने कही माहिरावलों उननों फिल्म जगत दा पार्ती फिल्म इंडस्ट्री दा हुन तक दा सब तों दमदार अते वड़ा खिलनाय क किरदार वड़ा कला कार मन्ने जान दा है आज उना दी बरसी है आज अमरीश पूरी एस दुनिया विच नहीं पर उना दे डायलॉग्स उना दी दमदार अवाज अते उना वलों निबाए गए किरदार आज भी चेते कीते जान देने पंजाब नू पंजाबिया नू एस गाल दा भी मान होना चाहिए कि ए मशूर कलाकार पंजाब दा रहन वड़ा पका पंजाबी सी जिसने कई पंजाबी फिल्मा विच भी बेहतरीन पूमिकावा निबाईया पंजाब तों फिल्म अंडस्टरी तक पंजाबी माम बोली दा थे पंजाब दावी ना रोशन कीता थे दुनिया पद्दर तक रोशन कीता अम्रीश पूरी दा जनम पंजाब दे नवा शहर इलाके विच होया अते ती साल तोवी जादा समय ताको हिंदी फिल्मा विच छाए रहे अते खलनाई की दे सबतों वड़े चेहरे वजों दुनिया पार विच मशूर होये उना दे फिल्मी सफर बारे एक बहुत दिल्चस्प गाले है के जवानी दे दिना दुरान जदों ओ बॉंबे गए ता हीरो बनना चोंदे सी अते हीरो बनन दी इच्छा नाड ओ बॉंबे पॉंचे पर फिल्म निर्त मातावाने उना नू एक हा के उना दा चेहरा मुहरा उना दी आवाज अते उना दी देख जड़ी है ओ फिल्म दे हीरो लई टोकवी नहीं इस तो अमरीश पुरी कोज निराश भी होए पर उना ने हिम्मत नहीं हारी अते अपनी कलाकारी सदका एहो जहा मुकाम बनाया कि कई फिल्मा विच ओ खलनायक होन दे बावजूद हीरो दे नाडो भी ज्यादा पर बावशाली नजर आये इस दुरान उनाने कई साल फिल्मा विच काम कर दे नाडनल थेटर विच भी काम कीता अते अपनी कलाकारी नू रुशनाया ते काफी प्रसिदी उना थेटर राही भी हासल कीती सन 1987 विच आई हिंदी फिल्म मिस्टर इंडिया विचला उना दा किरदार मोगैंबो बेहद मशूर होया एसे फिल्म दा डायलॉग मोगैंबो खुश हुआ अजवी लोकांदे जहन विच वस्दा आए उना दे बारे दस्या जानदा है कि परदे उत्ते पावेओ खलनायक दी पुमिका निबाँदे सी पर असल जीवन विच वो एक बेहतरीन इंसान अते अनुशासन पसंद अते समेदे बहुत पबंद इंसान सन अते एही चीज उना दी सफलता दावी एक वड़ा राज बनके अपने फिल्मी जीवन दे मगरले दिना दुरान उना ने कई चरितरपू मिकावां भी निबाईयां जिना विच परमुक तारते परदेश, ताल अते बेहद सफल साबत होई फिल्म दिलवाले धुलनिया ले जाएंगे शामल है हिंदी फिल्मा दे हुन तक दे 200 साल तोवी वड़ दे सफर दे इतिहास नू विख्या जावे ता हिंदी फिल्मा विच अमरीश पुरी तो बेहतर खलनाएक शायद ही कोई आया होवेका अमरीश पुरी सन 1970 असी अते 90 दे दहाके दुरान बॉली वुर्दे सब तो वड़े खलनाएका विच्चों एक सन अते इस दुरान उना दियां पुमकावा एक तो वद के एक यादगार साबत होई यां उना ने सन 1970 तो लेके साल 2005 तक साड़े 400 फिल्मा विच कम कीता आते खास गाले है कि उना दियां ज्यादतर फिल्मा हिट आते सूपर हिट होई यां उना दी आवाज एक बड़ी विलखन आते दमदार आवाज सी जो उना दी अदाकारी दे विच एक नमी जान पादिन दी सी उना दे वडे परा मदनपुरी नेवी बॉलिवुड विच कई एहम पुमकावा निबाईया आते ओ अमरीश पुरी दे आउन तो पहला ही फिल्म नगरी विच स्थापत हो चुके सन अमरीश पुरी ने पंजाबी दियावी कई फिल्मा विच काम कीता जिना विच पर मुख तौर ते यादगार पंजाबी फिल्म चन परदेशी विच निबाईय गई उना दी पुमकावी एक बहुत एहम अते प्रबावशाली अदाकारी वाली पुमका सी फिल्मा विच पामेश ज्यादा तर उना ने खलनाएक दी पुमका निबाई पर एस खलनाएकी दे किरदार विच उना दी वक्री पच्छान बनी अते किरदार तो परे उना दी दर्शका दी दिला विच एक हीरो दी जगा बनी अते आज भी कायम है अते आन वाले समया जदों वी फिल्मा विच खलनायक दी पून का दी जिक्र होवेगी जां खलनायक की दे वक्वक पहलुआ दी गल होवेगी ता अमरीश पुरीदाना आप महारे सामने आवेगा